Okay, hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं टॉपिक अपना जो पहला ही चल रहा था, इसके पहले हमने इसकी क्लास वन ली थी और क्लास वन में क्लास वन में हमने आपको इसके कंसेप्ट के बारे में बताया था। अब देखिए इसके क्वेश्चंस हम और ज़्यादा डिटेल में पिछली क्लास में भी कुछ क्वेश्चंस कराए हुए थे और अब इसकी प्रैक्टिस क्लासेस यहाँ से कंटिन्यू कर रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है y equal to cos x। I hope कि आपने इसके क्वेश्चंस करे होंगे तो ज़्यादा अच्छा करने में बेहतर रहेगा। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन वन बाई वन उठा करके कि पहला क्वेश्चन जो आपके पास है वक्र y equal to cos x, x axis, x equal to zero और x equal to two pi का एरिया जो है आपको फाइंड करना है समाकलन विधि से, मतलब यूजिंग इंटीग्रेशन आपको इसका एरिया फाइंड करना है। तो बच्चों देखिए, सबसे पहले आपको इस क्वेश्चन के लिए आपको इसका ग्राफ बनाना आना चाहिए। तो ग्राफ बनाने में अगर आपको ग्राफ बनाते आता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखिए कॉस एक्स का ग्राफ है x इक्वल टू जीरो से, तो ये आपका y होता है और फंक्शन क्या है y equal to cos x। Subhash मेरी आवाज़ सुन रहे हो ना? शुभांशु?
Yes sir.
ओके, क्लियर है एकदम?
Yes sir.
ओके, तो देखिए y equal to cos x है, आपके पास x इक्वल टू जीरो से लेकर के टू पाई है, तो यहाँ पर आपके पास में ये x इक्वल टू जीरो है और ये जीरो से लेकर के जो है आपके पास में टू पाई तक ग्राफ जा रहा है। तो यहाँ जो ग्राफ है हमारा x इक्वल टू जीरो से लेकर के x equal to two pi तक चला गया है। अब देखिए ग्राफ का जो कुछ पोर्शन है ऊपर है, मतलब ग्राफ के इन पोर्शंस का जो y आएगा वो पॉजिटिव आएगा और ग्राफ के इस पोर्शन का जो y आएगा वो नेगेटिव आएगा, मतलब एरिया क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। इधर का एरिया नेगेटिव आएगा बिकॉज ये बिलो द एक्स एक्सिस है और ये अबव द एक्स एक्सिस है, तो एक्स एक्सिस के ऊपर वाला एरिया पॉजिटिव आएगा। अब प्रॉब्लम ये होती है कि अगर आपने ऊपर का एरिया मान लो, ये दोनों मिल करके मान लो ऊपर का एरिया आपने प्लस सिक्स निकाला और नीचे का एरिया क्या निकाला, माइनस सिक्स। ओके, तो नीचे का एरिया आपने है निकाला माइनस सिक्स, क्योंकि ऊपर का एरिया जो है पॉजिटिव आएगा और नीचे का एरिया जो है वो माइनस आएगा। तो ऊपर का एरिया प्लस सिक्स आया, नीचे का एरिया माइनस सिक्स आया, और अगर आपने इसको ऐड कर दिया तो ऐड करने में आंसर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो ये तो दुर्घटना है, मिसहैपनिंग है। तो बच्चों इस दुर्घटना से बचने के लिए आप क्या कर सकते हैं, दो चीज़ें कर सकते हैं। नंबर वन, आप ये देख लीजिए ग्राफ में कि कहाँ पर पॉजिटिव जा रहा है तो उसके साथ कोई बदलाव करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा, जहाँ पर ग्राफ नेगेटिव जा रहा है वहाँ पर आप उसको खुद से एक माइनस साइन दे दो।
जैसे ये अपने पास प्लस सिक्स आया है तो ऊपर वाला जो रहा होगा, थोड़ा सा मैं इसको और ज़्यादा एक्सप्लोर करके अच्छे से बताता हूँ आपको। तो क्या होगा, मान लो ऊपर प्लस सिक्स आया तो ये रहा होगा थ्री, और ये भी कितना रहा होगा प्लस का थ्री, क्योंकि ये वाला थ्री और ये थ्री आपको दिख रहा है भाई साहब ये छः बन रहा है, बट ये जो है ये छः तो है बट माइनस में छः है। ओके, तो आप क्या करो, प्लस वाला ठीक है थ्री, प्लस जो माइनस सिक्स कर रहे थे उसको खुद से एक माइनस दे दो और प्लस ये थ्री, तो आंसर कितना हो जाएगा फिलहाल यहाँ पे तीन और ये छः और प्लस तीन, तो टोटल आंसर ट्वेल्व बन जाता। मतलब एक ये नहीं समझना कि इसका एरिया थ्री है, एक मैं तरीका बता रहा हूँ कि आप जो है अगर आपका ग्राफ निगेटिव जाता है तो आप अपने से क्या लगा दो, माइनस लगा दो। दूसरा तरीका यह है आप मॉड ले लो, जैसे ये चीज़ रखी हुई है आप क्या ले लो, मॉड ले लो। तो मॉड लेने में ये भी सिक्स आएगा, ये भी सिक्स आएगा, आंसर कितना हो जाएगा ट्वेल्व। तो ये इसका टेक्निक है। अब इसकी शॉर्ट ट्रिक की बात करते हैं। कल जो मैंने शॉर्ट ट्रिक आपको बताई थी कि इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या होती है, ये तो समझाया मैंने, ये मत समझना कि ये थ्री होता है इसका एरिया, ये तो समझाने के लिए मैंने एक तरीके से इस्तेमाल किया है। अब इसकी शॉर्ट ट्रिक देखिए, शॉर्ट ट्रिक इसकी क्या है। पहले सबसे पहले ग्राफ बनाता हूं मैं। देखो ये मैंने ग्राफ बनाया भाई आपके लिए, ये मैंने आपके लिए ग्राफ बना दिया। अब आपके पास देखिए, आपको मैंने बताया था आधे लोब का एरिया कितना होता है, एक होता है, तो ये हो गया एक। ये पूरा लोब है, इसका एरिया कितना होगा दो, और ये पूरा लो, आधा लोब है, इसका एरिया कितना होगा एक। तो टोटल आंसर एक प्लस दो तीन और एक आंसर कितना चार। तो बिना कुछ सॉल्व करे अगर ऑब्जेक्टिव में या एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाए कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, तो इसका एरिया कितना होगा चार, ये होगा। अब आइए सब्जेक्टिव फॉर्म में इसको सॉल्व करते हैं। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये। देखिए ये आपके पास ग्राफ बना हुआ है, जीरो से लेकर के पाई बाई टू, फिर पाई बाई टू से लेके थ्री पाई बाई टू में पूरा नेगेटिव जा रहा है, और फिर यहाँ कर कैसा जा रहा है, ये पॉजिटिव जा रहा है। तो ऊपर का ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, फिर ये पॉजिटिव है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। जीरो से लेके पाई बाई टू देख लीजिए पॉजिटिव ले लिया है। ओके, क्या कर रहे हैं हम, dx कर रहे हैं, क्योंकि इंटीग्रेशन के लिमिट हमें कितनी दी गई है, जीरो से लेके पाई बाई टू। तो जीरो से लेके पाई बाई टू में dx से इस्तेमाल हो रहा है, तो यहाँ पर क्या यूज़ होगा, यहाँ पे फंक्शन ऑफ x, और फंक्शन ऑफ x क्या होता है, y, y is equal to function of x। मैं ये बात बार बार बताता हूँ कि आप यहाँ पे y रखिए, मगर y का मतलब y का फंक्शन नहीं होता, y का मतलब होता है x का फंक्शन। जैसे इस क्वेश्चन में particularly y is equal to cos x इस्तेमाल होगा, क्योंकि क्वेश्चन का नाम ही है y is equal to cos x। बच्चे समझने लगते हैं कि ये हो गया तो आपके पास y equal to cos x हो गया। देखिए अगले में क्या इस्तेमाल करेंगे आप, माइनस वाई, फिर अगले में क्या इस्तेमाल करेंगे आप, प्लस वाई। तो ये तीन प्रकार का फंक्शन है। लिमिट लगा दीजिए, पहले की लिमिट जीरो से लेके पाई बाई टू, दूसरे की लिमिट पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू, आपको लिमिट दिख रही होगी, जीरो से लेके पाई बाई टू, फिर पाई बाई टू से लेके three pi by two and finally three pi by two से लेके टू पाई। यहाँ पर आप जो है इसको लगा करके इंटीग्रेट कर दीजिए और आपके पास आंसर इसका आ जाएगा चार वर्ग इकाई। अब बताइए क्या दिक्कत है इस सवाल में, किसी को कोई प्रॉब्लम है क्या? आ जाओ, कोई प्रॉब्लम है क्या किसी को इसमें? तो देखिए बच्चों, मेन चीज़ है नंबर वन, आपके पास ग्राफ बनाना आना चाहिए। अगर आपको ग्राफ बनाते नहीं आ रहा है तो ग्राफ बनाने की प्रैक्टिस करिए, ग्राफ बनाना सीखिए, तब आपको इसका आंसर अच्छे से बनेगा। तो इसमें हमने किया क्या है, हमने यहाँ से लेकर के जीरो से लेकर टू पाई तक का एरिया डला हुआ है, निकालना है इसमें। जो लोग नए बच्चे आए हैं उनके लिए पीडीएफ जो है स्कूल ग्रुप में शेयर कर दी गई है, पीडीएफ वहाँ से निकाल करके एक एक क्वेश्चन लगाएं। आइए दूसरा क्वेश्चन करते हैं। दूसरा क्वेश्चन भाई क्या कह रहा है, दूसरा क्वेश्चन कह रहा है y square equal to four x. अब x की पावर वन है बच्चों, चलो जिनके लिए ग्राफ नहीं बनाते आता उनके लिए थोड़ी सी बात कर लें कैसे ग्राफ बनेगा। देखिए y square equal to four x है आपके पास में, तो यहाँ पर x की पावर वन है, x की पावर क्या है, वन है। पहले लेक्चर में मैंने डिटेल में समझाया था कि कैसे ग्राफ बनाते हैं। यहाँ पर x की पावर वन है, ये y square equal to four a x के स्वरूप का दिख रहा है आपको, तो x की पावर वन है मतलब x axis में इसका ग्राफ बना दीजिए, वेरी सो सिंपल। किससे पास होता है ये, जीरो कॉमा जीरो से। कोई भी ऐसा y square equal to four x रूप का ग्राफ जो होगा वो जीरो कॉमा जीरो से आपका पास हो जाएगा। एक बात तो ये हो गई। इसके बाद कह रहा है क्या है line, y equal to two x, दूसरी लाइन ये दी गई है y equal to two x. अब आप बोलोगे sir y equal to two x कैसी जाएगी, तो बेटा y equal to m x जो होता है ये होता है मूल बिंदु से जाने वाली रेखा, जाने वाली रेखा, ठीक है। तो मूल बिंदु से जाने वाली रेखा का जो स्वरूप होता है वो होता है भैया y equal to m x. तो यहाँ से एक रेखा ये जान दो, y equal to two x नाम दे दो, ठीक है ना। तो ये दो रेखाएं हो गई हैं। आपको इनके बीच का एरिया निकालना है, मतलब आपको ये एरिया निकालना है, सो सिंपल। अब भैया एरिया यहाँ से यहाँ तक बन रहा है। अब आप कहोगे सर यहाँ का x तो हमको पता है, है ना जी, इधर का x आपको पता है कि इधर वाला x zero है, बट ये वाला x आपको पता नहीं है, क्योंकि एरिया कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है जो आपको निकालना है, यहाँ तक फैला हुआ है। तो डोंट वरी, ये वाला x हमको मिल जाएगा। देखो ध्यान से, इस बिंदु पर ये पैराबोला है और ये सरल रेखा भिड़ पड़े हैं, तो इनको भिड़ा दो। तो यहाँ से कैसे भिड़ेगा भाई, एक का समीकरण है वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स और एक का समीकरण है Y बराबर टू एक्स। इसको समीकरण एक दे दो, समीकरण दो दे दो, क्योंकि आपको x चाहिए है तो x के लिए हल करो। तो ये वाला y उठा करके यहाँ पे रख दो, तो y की वैल्यू क्या है, टू एक्स है, तो टू एक्स का स्क्वायर बराबर कितना हो गया, फोर एक्स। दिख रहा है, क्लियर है तुम्हें, दिख रहा है? टू एक्स स्क्वायर बराबर फोर एक्स, तो ये हो गया भाई साहब फोर एक्स स्क्वायर बराबर हो गया फोर एक्स। तो four x square minus four x equal to कितना, जीरो। यहाँ से फोर एक्स कॉमन हो गया, x minus one equal to zero, four x equal to zero बोले तो x इक्वल टू जीरो और x इक्वल टू वन, मतलब दो बिंदु आ चुके हैं, एक x इक्वल टू जीरो मिल चुका है और दूसरा x इक्वल टू वन मिल चुका है। मतलब जो आपको एरिया निकालना है वो कहाँ से कहाँ तक का निकालना है, जीरो से लेके वन तक के बीच का, ठीक है ना, जीरो से लेके वन तक के बीच का आपको एरिया निकालना है। अब देखो स्थिति क्या है, जीरो से लेके वन तक के बीच का एरिया कैसे निकलेगा। भाई ये आपके पास परवलय जा रहा था और ये आपके पास सरल रेखा जा रही थी, मैंने और जूम कर दिया है, एक परवलय जा रहा था, ये सरल रेखा जा रही थी, ये आपको इसके बीच का एरिया ये वाला चाहिए। ये पॉइंट क्या है, यहाँ पे शुरुआत जहाँ पे हुई है x इक्वल टू जीरो, और जहाँ पे खत्म हुआ है इनकी लड़ाई वो क्या है x इक्वल टू वन। आपको चाहिए बीच का एरिया, तो क्या करोगे, सबसे पहले आपको ऊपर निकालना पड़ेगा ऊपर वाला एरिया, किसके साथ, x एक्सिस के साथ। तो x एक्सिस के साथ ऊपर वाला जो परवलय है वो कितना एरिया बनाएगा, देखिए ऊपर वाला जो परवलय है x एक्सिस के साथ ये पूरा का पूरा एरिया बनाएगा, ये पूरा का पूरा एरिया x एक्सिस के साथ बनाएगा। तो मैं क्या लिखूंगा, जीरो से लेके वन तक यहाँ पर dx, भाई लिमिट किसकी है, x की है, तो फंक्शन भी किसका आएगा, x का, और x के फंक्शन को हम क्या बोलते हैं भाई साहब, y, y बोलते हैं। y इक्वल टू क्या होता है, fx, but y use होगा, मगर किसका y use होगा, पैराबोला का, परवलय का y इस्तेमाल करो। माइनस जीरो से लेके वन तक, अगला कौन एरिया शेड करेगा, देखो ये नीचे वाला लाइन है, है ना, तो लाइन का एरिया मैं आपको अलग कलर से दिखा देता हूँ। लाइन का एरिया देखिए, ये लाइन का एरिया है। अब इस बात को महसूस करिए कि अगर आप परवलय के क्षेत्रफल में से लाइन का क्षेत्रफल यदि माइनस कर देंगे तो ये कॉमन एरिया ही तो है दोनों के बीच का, है कि नहीं है? तो ये माइनस हो जाएगा तो केवल अंदर का बचेगा कि नहीं बचेगा, बोलो यस और नो, यस और नो ना, क्लियर। तो अपने पास यहाँ पे क्या लिखना है, y of line, y of line, तो y का एरिया आपको माइनस करना है। चलिए तो माइनस करते हैं, अब रखते हैं वैल्यू जीरो से लेके वन तक। भाई साहब y की वैल्यू क्या थी, परवलय की, याद करो आपको, आपको इक्वेशन दिया था y square equal to two x, क्या था, y square equal to two x, तो sorry four x, four x ही देखिए y square equal to four x है ना।
Yes.
परवलय आपके पास में है y square equal to four x, तो इसका y निकालिए तो देखिए y square equal to four x है, तो y is equal to four का रूट कितना आएगा टू, और ये हो गया रूट एक्स, तो यहाँ पे रख दीजिए टू रूट एक्स और माइनस यहाँ का लाई लाइन का y क्या है, y equal to two x है, तो डायरेक्टली टू एक्स ही रख दो, कुछ करने की जरूरत नहीं, जीरो से लेके कितना वन। इंटीग्रेशन करते समय कांस्टेंट बाहर निकाल लिया करो, क्योंकि आपको लिमिट पुट करनी होती है, वो बाद में जान खाते हैं। चलो इंटीग्रेशन पुट कर दो इसका, x की पावर कितना आएगा वन बाई टू, तो इसकी आदत बना लो जल्दी जल्दी करने की, x की पावर थ्री बाई टू नीचे, थ्री बाई टू ऊपर भी, तो ऊपर वाला तो लिख दिया, और यहाँ पर थ्री बाई टू पलटी मार के यहाँ पे टू और यहाँ पे थ्री, ठीक है ना, और डब्बा लगाओ और जीरो से लेके कितना वन, यहाँ का टू बाहर और एक्स स्क्वायर बाई टू आएगा तो अंदर हुआ एक्स स्क्वायर, जीरो से लेके वन। देखो ये हो गया four by three, upper limit put करोगे वन की पावर कुछ भी हो वन ही आता है, जीरो तो जीरो होता है, माइनस ये हो गया वन, वन की पावर कुछ भी करोगे कितना आएगा वन ही आएगा, वन माइनस जीरो, तो कितना आ गया फाइनली आंसर हमारे पास four by three minus one, four by three minus one, ठीक है ना। तो आपके पास में आंसर इसका कितना आ जाएगा फोर माइनस थ्री, यानी हो गया वन बाई थ्री, ठीक ना, क्लियर हो गया। तो इस तरीके से आपको ये आंसर करना है, वन बाई थ्री इसका आंसर आ गया। यस, कुछ पूछना है बेटा?
समझ में आ गया सर।
आ गया समझ, वेरी गुड। तो इस तरीके से देखिए आपके पास में यहाँ पर आंसर इसका देख लेते हैं, आंसर इसका आ चुका है one by three, that is correct answer. आपको करते ही ये चार में से चार नंबर मिल जाएंगे। तो बस प्रैक्टिस किसकी है, आपको डायग्राम बनाने की। आपको अगर डायग्राम अच्छे से आता है तो आप कर ले जाएंगे। अभी ऊपर ने इसके पहले आपने कॉस एक्स किया था, ठीक ना, एट, हाँ चलिए अब हम आपको बताते हैं इसकी शॉर्ट ट्रिक बता देते हैं, क्योंकि इसकी शॉर्ट ट्रिक मुझे याद है शायद तक, तो इसकी मैं शॉर्ट ट्रिक बता देता हूँ। चलिए मान लीजिए एग्जाम में एक क्वेश्चन आता है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में कि आपके पास पैरावल परवलय है, क्या था भाई परवलय, y square equal to four x था, है ना, और आपके पास कोई लाइन थी y equal to कितनी, two x, y equal to two x. तो इसकी शॉर्ट ट्रिक है कि अगर आपके पास कोई परवलय है y square equal to four a x और लाइन का इक्वेशन है y equal to m x, तो इनके बीच का जो एरिया होता है वो होता है eight a square upon three m cube. कितना होता है, eight a square upon three m cube. अब आओ जाओ भाई देख लो कैसे करोगे सॉल्व, है ना। आठ की जगह तो आठ है, अब भैया ए का कैसे पता लगाएं, ध्यान से देखो भैया ये फोर ए है और परवलय में फोर की जगह कौन बैठा था, फोर बैठा था, यानी फोर ए बराबर कौन था, फोर था, तो ए का पता चल गया, ए कितना हुआ वन, तो यहाँ पे वन का स्क्वायर कर दो, कर दिया।
बोलिए यस की नो? ओके। और यहाँ पर थ्री है और m कितना है, y equal to m x, m कितना है बोलो यहाँ पे टू, तो टू का क्यूब भी कितना होता है एट, तो एट से एट क्या हो गया कैंसिल, आंसर कितना आया वन बाई थ्री। बिना कुछ करे सेकेंडों में आंसर आ गया। तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए ये ट्रिक लगाइए, ट्रिक लिख लीजिए, eight a square upon three m cube, eight a square upon three m cube, eight a square upon three m cube, ठीक ना। ये शॉर्टकट आपको बहुत काम करेंगे, आपके पाँच मिनट को ये तीन सेकंड में बदल देंगे, कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत फायदा करते हैं। Eight a square upon three m cube. तो मित्रों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। ये तो बन जाएगा। अब आप लोग क्वेश्चन देख करके बताइए, क्योंकि हम वो क्वेश्चन करें जो हमसे नहीं बनने वाले हैं। हम बेवजह ऐसे क्वेश्चन में क्यों समय खराब करें जो अपन को ऑलरेडी बन रहे हैं। जैसे अगला क्वेश्चन आपके पास देखिए, समाकलन विधि द्वारा वक्रों एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई और एक्स बराबर फोर वाई माइनस टू। तो एक अपने पास ये है कर्व एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, तो बेटा देखो ये ऊपर की तरफ जाएगा, क्यों जाएगा ऊपर? क्योंकि y की पावर कितनी है वन, एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, ओके, y की पावर कितनी है वन, ये है। कुछ बोल रहे हो सुभाष?
सर वॉइस रिपीट हो रही है।
वॉइस रिपीट हो रही है, ओके थैंक यू बेटा बताने के लिए, थैंक यू, माइक ऑन हो गया था। चलिए देखिए, तो यहाँ पे x square equal to four y है, तो यहाँ पे x square equal to four y है, मतलब जो पैराबोला है ये ऊपर की तरफ आपका जाएगा। और दूसरी लाइन आपके पास क्या है, दूसरी लाइन है x equal to four y minus two, दूसरी लाइन आपके पास में है x equal to four y minus two. तो आइए इसको बना देते हैं, फिर समझ लेंगे। तो x square equal to four y पहला पैराबोला, और दूसरा x equal to four y minus two. तो डायग्राम तो बनाने आता आना चाहिए। देखिए भाई साहब, ये आपके पास ऊपर की तरफ चला गया है पैराबोला, ये तो आप जानते ही हैं। कर्व का नाम क्या है, x square equal to four y. अब इन दोनों के बीच का क्षेत्रफल निकालना है, पहले कटेंगे तब एक दूसरे को, तब तो क्षेत्रफल निकालेंगे। तो अब x equal to four y minus two कैसे सॉल्व किया जाए देखिए, तो इसका बेस्ट तरीका होता है आप इसको इंटरसेप्ट फॉर्म में लिख लो, मतलब अंतःखंड रूप में। तो x minus four y equal to minus two, दिख गया ना, x equal to four y minus two. अंतःखंड रूप क्या होता है, वही जो अपन लोग रेखीय प्रक्रमण में इस्तेमाल करके आए हैं, x upon a plus y upon b equal to one. इससे पूरा पूरा समझ में आता है बेटा। तो x के नीचे माइनस माइनस टू का भाग दे दो, क्यों? क्योंकि इधर पे वन बनाना है।
माइनस फोर वाई अपॉन कितना, माइनस टू इक्वल टू कितना हो गया वन। तो x में कितने का अंतःखंड कटेगा, माइनस दो का। Y में भाई ये देखो ये माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, ये कितना हो गया दो। तो इसको पलट करके क्या लिख सकता हूँ, एक बटे दो। क्या लिख सकता हूँ, क्योंकि ऊपर दो है तो एक बटे दो इक्वल टू कितना हो गया वन। मतलब x में कटना है माइनस दो का अंतःखंड, तो लियो भाई x में काट दो माइनस दो, मतलब माइनस दो कॉमा जीरो। Y में कितने का कटना है, एक बटे दो, मतलब लगभग लगभग अगर एक यहाँ पर है, दो थोड़ा यहाँ पे है, तो एक बटे दो यहाँ पे जाएगा, है ना। एक बटे दो कितना होता है, जीरो पॉइंट फाइव होता है ना, जीरो पॉइंट फाइव। तो ये हो गया। अब दोनों पॉइंट मिल चुके हैं, एक पॉइंट ये मिल गया, एक पॉइंट ये मिल गया है। दोनों पॉइंट को जोड़ती हुई आप जो है एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए। चलिए ठीक ना, एक लाइन में ड्रॉ कर देता हूँ। दोनों पॉइंट को जोड़ती हुई एक अपन लाइन ड्रॉ कर देते हैं। ये लीजिए जी, बहुत डार्क लाइन नहीं है इसलिए थोड़ा सा नहीं दिखेगी। चलो अब इसके ऊपर मैं अपनी कलाकारी कर देता हूँ, ड्रॉ कर देता हूँ लाइन। ये लीजिए, ओके।
सर सर जैसे कि हम जीरो की जगह और यानी कि एक्स की जगह जीरो रख दे तब भी
हाँ जी बताइए। हाँ बिल्कुल सही। यहाँ पर जैसे श्री कृष्ण ने बताया कि भाई सर अगर आपको पॉइंट निकालना हो तो आप एक काम कर सकते हैं कि सर यहाँ पे एक बार x इक्वल टू जीरो डाल दोगे तो y उगल देगा, और एक बार y इक्वल टू जीरो डाल दोगे तो x उगल देगा। बिल्कुल सही बात है भाई, इस समय x इक्वल टू जीरो डाल दोगे तो आपको ये वाला पॉइंट मिल जाएगा, और अगर y इक्वल टू जीरो डाल दोगे तो ये वाला पॉइंट मिल जाएगा, वो भी आप कर सकते हैं। चलिए अब देखिए फाइनली हमारा एरिया कहाँ से कहाँ तक बना, ये हमारा एरिया बना है। ओके, ये हमारा एरिया बना है, और अब हमें निकालना है इसका एरिया। तो हमें ये दो पॉइंट चाहिए हैं, एक ये वाला और एक ये वाला। यहाँ पर लाइन और पैराबोला भिड़ रहे हैं तो आओ भिड़ा दो भाई। पैराबोला की इक्वेशन क्या है, x square equal to four y. Line की इक्वेशन क्या है, लाइन की इक्वेशन है x plus two equal to कितना, फोर वाई। देखो मैंने ऐसा क्यों लिखा, मैंने टू को इधर ले आया, x plus two equal to four y, क्योंकि मुझे x के लिए सॉल्व करना है ना। तो ये मेरे पास फोर वाई, ये मेरे पास फोर वाई, जब दोनों एक पॉइंट पर भिड़ रहे होंगे तो दोनों को इक्वल कर दो दाएं बाएं को। तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया, एक्स प्लस टू, तो x square minus x minus two equal to कितना, जीरो। ऐसे दो नंबर मल्टीप्लाई करने पर माइनस दो, तो माइनस दो प्लस एक, तो एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स और प्लस का x minus two equal to zero. X common लिया, यहाँ से क्या बचेगा बेटा, एक्स माइनस टू, यहाँ से प्लस वन कॉमन लेंगे कितना बचेगा, x minus two equal to zero. तो आंसर आया एक्स इक्वल टू टू और x equal to minus one.
minus
देखो ग्राफ कितनी सही बात बोलता है, एक पॉइंट आपका x की वैल्यू कितना देगा, माइनस वन, और एक पॉइंट आपको देगा x की वैल्यू कितनी, टू देगा ना।
माइनस
अब आप मुझे सोच करके बताइए कि लाइन में से पैराबोला के एरिया को माइनस करोगे कि पैराबोला में से लाइन को माइनस करोगे? लाइन में से पैराबोला का एरिया माइनस करेंगे कि पैराबोला में से लाइन का एरिया माइनस करेंगे?
पैराबोला में से लाइन।
नहीं, बिल्कुल गलत। देखिए लाइन ऊपर है, यहाँ पर जो है लाइन आपकी ऊपर है, तो लाइन का यदि देखा जाए शेडिंग जो बनेगा, ये अपने पास पैराबोला है और कुछ इस तरीके से ग्राफ जा रहा है, थोड़ा जूम कर लिया अपन ने, तो देखिए लाइन जो शेड करेगी एक्स एक्सिस के साथ, ये पूरा का पूरा शेड करेगी। बोलिए यस और नो, करेगी ना। और जो पैराबोला शेड करेगा एक्स एक्सिस के साथ वो इतना करेगा, क्योंकि पैराबोला देखो ये निकल रहा है, पैराबोला निकल रहा है ना, तो पैराबोला कितना शेड करेगा, इतना करेगा।
Yes sir.
और अगर लाइन के टोटल में से पैराबोला का ये वाला पार्ट आप हटा देंगे तो केवल यही तो बचेगा कि नहीं बचेगा?
Yes.
तो जो ऊपर होता है उसके एरिया में से नीचे वाला एरिया आपको माइनस करना है। तो यहाँ पर ऊपर आपको लाइन लेनी है और नीचे क्या लेना है, पैराबोला। तो लिमिट कितनी लगेगी, माइनस वन से लेके टू, माइनस वन से लेके टू, ठीक है। तो आगे बढ़ाते हैं इस सवाल को। तो हम लिमिट लगाते हैं area equal to shaded area, क्षेत्रांकित एरिया बराबर लिमिट माइनस वन से लेकर के टू, ऊपर है y line minus minus one से लेकर टू वाई पैराबोला। बोलिए यस और नो। चलिए हाँ बिल्कुल, देखिए y लाइन का निकालते हैं, लाइन का y कितना बनेगा, देखिए x plus two equal to four y है, तो लाइन का जो y निकल करके आएगा वो कितना निकल करके आएगा, y equal to x plus two by four.
Sir एक बार डायग्राम दिखा दीजिए।
बोलो यार निकलेगा नहीं निकलेगा? तो y is equal to कितना हो जाएगा, यहाँ से, यहाँ से हो जाएगा x plus two by four और क्या चलेगा dx, क्या चलेगा dx, क्योंकि y के साथ dx आता है, यहाँ भी क्या आएगा dx आएगा, क्योंकि x की लिमिट रखी हुई है माइनस वन से लेके टू। फिर माइनस पैराबोला का y, भाई पैराबोला क्या था अपने पास बताइए, पैराबोला था हमारे पास y square x square equal to four y, तो यहाँ से पैराबोला का y कितना निकलेगा x square by four, parabola का y निकलेगा एक्स स्क्वायर बाई फोर, तो यहाँ से एक्स स्क्वायर अपॉन फोर, यहाँ पे डी एक्स, लिमिट कितनी माइनस वन से लेकर के टू। बोलो कंसेप्ट क्लियर है? अब तो integration कर लोगे ना, चलो चेक कर लेते हैं एक बार। तो इसका तो आंसर दिया नहीं है, कह रहा है कि प्रश्न क्रमांक दो की भांति हल करें, ठीक है। तो अब इसके बाद केवल integration रह गया है, तो कैसे करेंगे इसका integration ये भी देख लो। वन बाई फोर कॉमन ले लो, माइनस वन से लेकर के two, okay x plus two d x, minus यहाँ भी वन बाई फोर कॉमन है और यहाँ पर कितना आ गया x square d x, one से लेकर टू। आप वन बाई फोर आपके पास टोटल कॉमन है तो आप चाहो तो पूरा बाहर भी ले सकते हो, ठीक है ना, और ना लेना हो तो ना लो, वन अपॉन फोर। अब इसके बाद इंटीग्रेट कर दीजिए, इसका कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू और प्लस का कितना टू एक्स, लिमिट लगा दो माइनस वन से लेके टू, और फिर माइनस का वन बाई फोर एक्स स्क्वायर का हो जाएगा भाई एक्स क्यूब बाई थ्री और लिमिट वन से लेके टू, दैट्स इट। इस तरीके से कहाँ बेटा minus one, very good, minus one से लेके टू।
Minus one. Minus
तो इस तरीके से आप इसको इंटीग्रेशन कर लीजिए और आपके पास फाइनली आपका आंसर आ जाएगा। तो ग्राफ बनाने की मेहनत ही सबसे बड़ी है इसमें, जिसको ग्राफ बन गया, जिसको डायग्राम बन गया, वो बड़े आराम से कर ले जाता है। आइए देखते हैं अगला सवाल। समाकलन विधि से रेखाओं x प्लस वाई बराबर x mod x plus mod y बराबर a का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आई I T J में भी एक, एक से आले क्वेश्चन पूछा गया था कि mod of x plus y बराबर a का क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए तो इसको हम ले चलते हैं mod of x plus y equal to a को ऑपरेशन थिएटर में। ये हमारे पास है mod of x plus y equal to mod y equal to a. अब आप लोग जानते हैं भाई मॉड x क्या होता है। मॉड x का मान होता है plus x whenever x is greater than zero और माइनस एक्स जब x is less than zero. इसी तरीके से मॉड y बराबर हो जाएगा प्लस वाई जब y ग्रेटर देन जीरो और क्या माइनस वाई जब y लेस देन जीरो। तो देखिए
यहाँ पर सर वाई ऊपर।
y, हाँ, तो देखिए यहाँ पे चार परिस्थितियां आपके सामने बनेंगी, क्योंकि x के दो मान हैं और y के भी कितने हैं, दो मान, तो दो जोड़ी इसके, दो जोड़ी इसके। तो पहला आप दोनों प्लस प्लस रख दो तो x plus y equal to कितना a, एक प्लस ले लो एक माइनस ले लो तो x minus y equal to कितना a, एक ले लो minus x plus y equal to a, okay दूसरा लिख रहा था मैं, तो दूसरा क्या बन जाएगा x minus y equal to a, तीसरा minus x plus y equals to a और चौथा बनेगा minus x minus y equal to a. हमारे पास ये चार कॉम्बिनेशंस बन चुके हैं और आपको पता है कि ये चारों कॉम्बिनेशन किसको दिखाएंगे, स्ट्रेट लाइन को। मजे की बात देखो ध्यान से, पहला जो है यदि इसको इंटरसेप्ट फॉर्म में लिखो तो x upon a plus y upon a equal to कितना वन, मतलब आपकी जो पहली लाइन है वो किससे जा रही है, ए कॉमा ए से। बोलिए x में भी a और y में भी a, a कॉमा ए। दूसरी वाली लाइन देखिए x upon a plus y upon minus a equal to कितना वन होगा कि नहीं होगा, तो x upon a plus y upon minus a मतलब x में a और y में माइनस ए। ये देखिए x में a हो गया और y में कितना माइनस ए। तीसरी वाली लाइन जो है x upon minus a plus y upon a equal to one, तो तीसरी लाइन के लिए x में माइनस ए पे जा रही है और y पे प्लस ए पे जा रही है, तो ये देखिए। और चौथी लाइन जो है x अपॉन माइनस ए और y upon minus a equal to one, मतलब दोनों नेगेटिव, ठीक है ना। इस तरीके से हमारे पास ये ज्योमेट्री बन रही है। आपको दिख रहा होगा इसकी सभी भुजाएं बराबर हैं। ये क्या है, स्क्वायर है। क्या है ये, स्क्वायर है। क्लियर है ना? अब हमें इसका क्या निकालना है? एरिया निकालना है। क्या निकालना है? एरिया। तो क्या रूल लगेगा? हम एक तरफ का एरिया निकाल के क्या कर देंगे? चार गुना कर देंगे। क्या कर देंगे?
चार।
चार गुना। वैसे समझना बहुत आसान है क्योंकि यहाँ पे 90 डिग्री बनेगा, ओरिजिन है, तो इस वाले का एरिया कितना होगा? एक बटे दो, आधार कितना है भाई साहब? ए, ऊंचाई भी कितनी है? ए, मतलब आंसर कितना आ गया? एक कोने का ए स्क्वायर बटे दो आया।
दो। Yes.
ऐसे कितने हैं? चार है ना, तो भैया चार के साथ ए स्क्वायर बाई टू कर दो, दो से दो कैंसिल, चार कैंसिल हो गया, आंसर कितना आया इसका?
Two Two
to ए स्क्वायर। इसका आंसर कितना आया?
two
to A square. Check करते हैं, ये चार लाइनें बनाई और ये देखिए इंटीग्रेशन से करने के बाद किसका आया? टू ए स्क्वायर। मैंने जुगाड़ से कर दिया, एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई लगा दिया है। इन्होंने क्या किया है, एक लाइन ले ली, वाई का इंटीग्रेशन कर दिया पहले वाले का, और लिमिट कहाँ से कहाँ लगेगी बोलो बच्चों?
ज़ीरो से A
जीरो से लेके ए तक इंटीग्रेट करके पूरा सॉल्व कर दिया। ये लो भाई, हो गया ना, कोई प्रॉब्लम यानी ठीक है ना।
yes no
तो ये हो गया आंसर हो गया टू ए स्क्वायर। इसको कर लेंगे आप लोग ना इंटीग्रेशन। चलिए अगला क्वेश्चन है x square plus y square बराबर ए स्क्वायर। ये एग्जाम में भी आया हुआ था अभी। X square plus y square equal to a square का क्षेत्रफल समाकलन विधि से ज्ञात करना है। तो हम बात कर रहे थे इस सवाल की x square plus y square equal to a square. तो सभी लोग जानते हो कि ये भाई वृत्त है, x square plus a square equal to y square, ठीक है ना। तो वृत्त बना लीजिए, x square plus y square equal to a square. अब अगर एक पार्ट का एरिया निकाल करके, इसका नाम दे दो ओ, इसका नाम दे दो बी और इसका नाम दे दो ए। अगर आप ओ ए बी का क्षेत्रफल निकाल करके चार से गुणा कर देंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा। ओके, तो सबसे पहले वृत्त कहाँ होता है? वृत्त जो होता है इसके पेरीफेरी में कहते हैं बिंदु घूमता रहता है, इसकी जो बाउंड्री है, है ना, इस पे बिंदु घूमता रहता है। तो सबसे पहले आपके पास यहाँ पे एरिया निकालना है, तो एरिया इक्वल टू लिमिट अपने पास मान लीजिए कहाँ से कहाँ मूव कर रहे हो आप, जीरो से लेके ए तक, क्योंकि इसकी त्रिज्या ए है, तो लिमिट जीरो से लेकर के ए, और क्या आएगा वाई डी एक्स, चार का गुणा करना मत भूलिएगा। तो जीरो से लेकर के ए, वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी देखिए यहाँ से, क्योंकि वृत्त का समीकरण है x square plus y square बराबर ए स्क्वायर, तो वाई स्क्वायर बराबर हो जाएगा a square minus x square, तो वाई हो जाएगा under root of a square minus x square. तो पुट कर दीजिए यहाँ पे a square minus x square का अंडर रूट और डी एक्स। अब बताइए कर ले जाएंगे, अब तो इसके बाद इंटीग्रेशन लगाना है ना, और फोर का गुणा, हाँ कर लेंगे आप लोग ना, बोलो भाई के के,
X y equal square minus x square
yes, Subhash, Shubhanshu, okay.
minus x square by
तो इसके बाद इसको आप सॉल्व कर लीजिए और बाकी इसकी पूरी प्रोसेस दी हुई है यहाँ बुक में, तो देखिए बस इस तरीके से अपन को सॉल्व करना है, ठीक है ना। एक कंसेप्ट मैं आपको बता देता हूँ कि महसूस होता होगा कि ऐसा हम करते क्यों हैं। तो देखिए ये बिंदु यहाँ पर, इसके ऊपर हम क्या मानते हैं कि हम छोटी सी एक पट्टिका मानते हैं, जिसकी चौड़ाई होती है dx, जिसकी चौड़ाई क्या होती है? dx, यस। और इस dx को उठा के हम यहाँ से लेकर के यहाँ तक खसका करके लेके जाते हैं। dx को हम यहाँ से लेके यहाँ तक लेके जाते हैं, ओके। और हर बिंदु पर ऊंचाई क्या होगी? Y, क्योंकि y एक्सेस में ऊंचाई कितनी होती है? Y। क्षेत्रफल कितना होता है? एरिया बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई। तो भाई साहब ये छोटी सी पट्टिका की लंबाई कितनी हो गई? dx, सॉरी चौड़ाई हो गई dx और लंबाई कितनी हो गई? Y। इसलिए हम लिखते हैं एरिया बराबर y dx, लंबाई गुणे चौड़ाई। और क्योंकि dx का मान बदल रहा है जीरो से लेके a तक, इसलिए हम लगाते हैं जीरो से लेके a। ये इसके पीछे का लॉजिक है, आपके लिए इतना काफ़ी है। चलिए आगे देखते हैं। चलो इसका अगला सवाल कर लीजिएगा, बिल्कुल सेम टू सेम है, वृत्त का समीकरण है। अगला सवाल है दीर्घवृत्त x square upon a square plus y square upon b square equal to one का क्षेत्रफल। ये दीर्घवृत्त ऐसे बनता है, ए जो होता है इसका ए मुख्य अक्ष पे जाएगा और बी इसके लघु अक्ष पे जाएगा, ओके। तो आपकी लिमिट कहाँ से कहाँ चलेगी? जीरो से लेके ए, जीरो से लेके ए। देखिए चार गुना कर देंगे, जीरो से लेके ए, चार गुना वाई डी एक्स, वाई का मान आपने ये निकाल लिया है। बताइए वाई का निकालने में मान कोई प्रॉब्लम है क्या?
सर क्वेश्चन ऊपर नहीं देखा थोड़ा।
अच्छा क्वेश्चन यही है कि आपके पास दिया गया दीर्घवृत्त है, दीर्घवृत्त का क्षेत्रफल एक्स, इसके साथ घिरे हुए क्षेत्रफल का एरिया निकालिए।
सर तो अपन ए और बी कैसे पहचाने कि ए सी में होगा और बी
देखिए x के नीचे a जाता है, y के नीचे b जाता है, सिंपल। आपके पास x के नीचे a जाता है, y के नीचे हमेशा b जाता है।
बी
जो x के नीचे जाएगा वो a में जाएगा, x के में जाएगा वो। जैसे मान लीजिए आपके पास कोई समीकरण आ गया है,
सर जैसे x square upon two y square upon four.
बताता हूँ बताता हूँ। देखिए जैसे मान लीजिए आपके पास समीकरण आ गया है x square upon nine plus y square upon four equal to one.
Sixteen.
हाँ ठीक है, चलिए सिक्सटीन ले लीजिए, ठीक है।
Sixteen लीजिए ना।
X square upon nine plus y, तो यहाँ पे हो जाएगा क्या, एक्स स्क्वायर अपॉन थ्री का square plus y square upon four का स्क्वायर इक्वल टू वन। मतलब वाई अक्ष में बड़ा है, देखो यहाँ पे जो फोर है ग्रेटर देन थ्री है, मतलब b greater than a, b greater than a।
Yes sir.
तो एलिप्स आपका किस तरीके का जाएगा, इस तरीके का जाएगा, अंडे शेप का, इस तरीके का जाएगा, ओके।
Yes sir.
तो फिर भी कोई दिक्कत नहीं है।
Yes.
अब आपका x जो है जीरो से लेके कहाँ तक जाएगा, थ्री तक जाएगा। कहाँ तक जाएगा, थ्री तक। तो इंटीग्रेशन लगाइए जीरो से लेके थ्री, यहाँ वाई डी एक्स कर दीजिए और कितने का गुणा कर दीजिए, चार का गुणा, क्योंकि वक्र सममित है, सिमेट्रिक है, इसलिए कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। चलिए बताइए कोई समस्या है इसमें, क्या कर लेंगे आप लोग ना? इसका आंसर आ जाएगा pi a b, pi a b. बोलो भाई, रिप्लाई करो बच्चों।
ओके Okay अगला क्वेश्चन है, परवलय y square equal to four x और इसकी नाभिलंब जीवा।
Yes sir.
देखो यहाँ पे कंसेप्ट खेल रहा आपके साथ, नाभिलंब जीवा। बहुत सारे बच्चों को पता नहीं होगा कि नाभिलंब जीवा कहाँ पे होती है। अरे भैया, परवलय की नाभि से जाने वाली जीवा को बोलते हैं नाभिलंब जीवा, और परवलय की नाभि क्या होती है? ए कॉमा ज़ीरो। तो ये यहाँ से जाने वाली जीवा को बोलते हैं नाभिलंब जीवा। तो आपको कहाँ से कहाँ तक का क्षेत्रफल निकालना है? आपकी जो पट्टिका है वो कहाँ से कहाँ तक चलेगी? पट्टिका आपकी चलना शुरू होगी जीरो से और कहाँ तक चलेगी? नाभिलंब तक। नाभिलंब कहाँ पे मिल रहा है? ए पर। बोलो यस और नो। तो x की लिमिट रख दिए तो यहाँ पे क्या आएगा? dx। और dx आएगा तो बताओ यहाँ पे क्या आएगा?
Y
y। तो y dx, y का मान इससे निकाल लीजिए, अंडर रूट फोर एक्स। बोले क्लियर है?
yes
हाँ, दो का गुणा मत करना भूलना, क्योंकि ऊपर भी है और नीचे भी है, ठीक ना।
नीचे
तो दो का गुणा करना मत भूलिएगा, ठीक है। ये आ गया। और नाभिलंब जीवा का समीकरण याद रख लीजिए, सीधे आता है eight by three A square, ठीक है ना। इसका होता है eight by three A square. इसको आप शॉर्ट ट्रिक के तौर पे याद भी कर सकते हो। अगला क्वेश्चन तो हमारी शॉर्ट ट्रिक ही आ गई जो मैंने आपको पढ़ाया है आज, कि y square equal to four A x upon और y equal to m x के बीच के क्षेत्रफल घिरा हुआ। मैंने बताया था क्या होता है, बिल्कुल सही, eight A square upon three m cube.
eight a square upon three m three m
तो उसको हल करके जो आंसर आएगा देखिएगा, eight A square upon three m cube. Short trick बन गई है, डायरेक्टली रिजल्ट आ गया ये। चलिए अगला क्वेश्चन, प्रथम चतुर्थांश में x square equal to four y, y equal to two, y equal to four. हाँ अच्छा क्वेश्चन है, देखिए x square equal to four y कहाँ जाएगा बोलो, ऊपर की तरफ कि सामने की तरफ?
ऊपर की तरफ
ऊपर की तरफ, क्योंकि y की पावर वन है। तो ये लीजिए x square equal to four y हो गया समीकरण। और फिर क्या है भाई साहब, y equal to two, y equal to two, y में एक, y में दो, ये बन गई रेखा y equal to to, और दूसरी रेखा y इक्वल टू फोर, ये लो जी, ये बन गई आपके पास में, सपोज ये है y इक्वल टू फोर।
y square
आपको कौन सा क्षेत्रफल निकालना है? आपको ये क्षेत्रफल निकालना है, ठीक है ना। तो कैसे निकालोगे ये क्षेत्रफल? इस बार आप जो है y के पदों में इंटीग्रेट करो, क्योंकि यहाँ y की लिमिट लग रही है, बेस्ट तरीका है। किसमें इंटीग्रेट करोगे? Y के पदों में। चलो लेकर के चलते हैं इसको अपन ऑपरेशन थिएटर में और सॉल्व करेंगे। ये लीजिए, ये हमारे पास वक्र आ चुका है हमारा। Okay, x square equal to कितना है, फोर वाई है ना, x square equal to four y था कि वाई था, X square equal to four y, ठीक है। चलिए, तो हमारे पास जो कर्व है हमारा वो है x square equal to four y, ठीक है ना। अब देखिए हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, हमें कहाँ तक का एरिया निकालना है, वाई एक्सिस के साथ छेगा हुआ एरिया, वाई एक्सिस के साथ एरिया टू से लेके फोर, तो दो से लेके चार, क्योंकि y की लिमिट है तो यहाँ पर क्या आएगा dy, और dy किसको मैंने डिफरेंशिएट करेगा, x को इंटीग्रेट करेगा x को। क्यों? क्योंकि x जो होता है y का फलन बनेगा, x जो होता है y का क्या बनेगा, फलन बनेगा। अच्छा, इधर भी एरिया है और इधर भी एरिया है, तो क्या कर दो, दो का गुणा, उधर भी जा रहा है इधर भी जा रहा है। बट यदि क्वेश्चन ने लिखा होता प्रथम चतुर्थांश में तो भैया फिर दो का गुणा मत करना, मगर क्वेश्चन ने यहाँ कुछ नहीं लिखा है कि प्रथम चतुर्थांश लिखा है।
तो लिखा है ना प्रथम चतुर्थ।
अरे हाँ, मैंने देखा ही नहीं, पहली लाइन में ही लिखा है, प्रथम चतुर्थांश में लिखा है, मतलब अपन को इधर का एरिया लेने की जरूरत नहीं है। तो हमको दो का गुणा करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए?
नहीं करना चाहिए।
नहीं करना चाहिए। चलिए भाई, तो अब x की वैल्यू निकालो, तो x स्क्वायर इक्वल टू कितना बच्चों, फोर वाई, तो x equal to x square है, तो x इक्वल टू कितना हो जाएगा, अंडर रूट फोर वाई, बोले तो टू रूट वाई, ये लो भाई, तो दो से लेके चार, और ये कितना हो गया two root y d y, ये बाहर कर लीजिए दो, है ना, बट ये दो फलन वाला दो है, गुणा नहीं करा अपन ने। चलो तो कितना हो गया टू, ये हो गया y की power three by two upon two by three, तो टू ऊपर आ गया, थ्री इधर आ गया, और लिमिट कर दो कितनी, दो से लेके चार, दो गुणे दो चार बटे तीन, फोर बाई थ्री। अब रखिए भैया, देखिए फोर रूट फोर, मन में ही सॉल्व कर दो भाई, किसी की पावर थ्री बाई टू का मतलब होता है वाई रूट वाई, तो पहले फोर रखोगे तो फोर रूट फोर, तो फोर का हो गया फोर और रूट फोर हो गया टू, फोर रूट फोर मतलब कितना हुआ एट, और फिर माइनस में टू रूट टू, लो यही आंसर आएगा four upon three eight minus two root two. Check करते हैं, four upon three eight minus two root two, इसको अच्छा दोबारा आ गया ये, हाँ देखिए four upon three eight minus two root two, तो क्या कर लिया है, टू कॉमन ले लिया है, तो अपना आंसर यहाँ पे आ जाएगा एट बाई थ्री बन जाएगा टू कॉमन लेने पर four minus two root two, ठीक है, सो सिंपल।
कॉमन ले लिया।
चलो क्लियर है बच्चों, बोलो यस की नो। देखो डायग्राम कितना सुपर बना हुआ है, इसमें y इक्वल टू टू से लेके y इक्वल टू फिर फोर तक का शेडेड एरिया। तो ये बुद्धिमत्ता आपको वहां लगानी है कि आपको वहां पे dy y के साथ इंटीग्रेट करना है या x के साथ इंटीग्रेट करना है, क्वेश्चन देख करके समझना पड़ेगा इसको।
सर इसमें तो एक्स के साथ कर ही नहीं सकते क्योंकि डिफरेंशिएट
देखिए इसमें आप x के साथ कर सकते थे मगर आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती। कैसे करते इसमें अगर x के साथ इंटीग्रेट करते तो देख लो कैसे होता।
अगर आप यहाँ पे x के साथ इंटीग्रेट करते तो नंबर वन आपको यहाँ तक का क्षेत्रफल, यहाँ तक का इसका x जानना पड़ता, जानना पड़ता कि नहीं जानना पड़ता?
यस सर
चलो जान लेते। फिर यहाँ तक का पूरा क्षेत्रफल निकालते, फिर यहाँ तक का क्षेत्रफल निकालते, और उस बड़े वाले क्षेत्रफल में से ये जो छोटा वाला आया है उसको माइनस करते, और फिर यहाँ से यहाँ तक का ये जो है ये भी माइनस करना पड़ता। समझ रहे हैं? तो बहुत मेहनत लगती, तीन पार्ट में क्वेश्चन होता आपके पास।
अरे सर मैं मतलब डायरेक्ट कह रहा हूँ जैसे वो लाइन एक्स एक्सिस में टच नहीं है तो फिर बहुत मेहनत करनी पड़ेगी।
हाँ बिल्कुल, हाँ
और अगर ये नीचे से टच होती तो एक्स इक्वल टू टू बोलता तो कर सकते
तो फिर कर सकते थे। ठीक है, तो आपको अगर यहाँ पर यदि इसको करा जाए एक्स एक्सेस के लिए तो आपको तीन पार्ट में ये काम करना पड़ेगा, क्योंकि ये लाइन यहाँ से यहाँ जा रही है, ये यहाँ से यहाँ जा रही है। तो अगर आप इसको एक्स एक्सेस तक का एरिया निकालते तो पहले पूरा इसका एरिया निकालते, इस यहाँ तक का, फिर इसका एरिया निकालते यहाँ तक का, ठीक है ना। तो पूरा आप क्या करते, इस वाले एरिया में से इस वाले एरिया को माइनस करते, फिर आपके पास में ये एरिया आता। बहुत मेहनत है, इसलिए उसको आप जो है मत करिए इस मेथड से, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा मेहनत लगी, कॉम्प्लेक्स मेथड है, कभी नहीं। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, छेदक रेखा y बराबर ए बाई रूट टू। अब थोड़ा सा यहाँ पर यार दिमाग लगाना पड़ता है आप लोग को कि ये रेखा आ जाएगी कैसे। छेदक रेखा x बराबर ए बाई रूट टू और x square plus y square बराबर ए स्क्वायर के छोटे भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। चलो देखो जी कैसे ज्ञात करेंगे। X बराबर ए बाई रूट टू और x square plus y square बराबर ए स्क्वायर, तो x square plus y square बराबर ए स्क्वायर तो अपने पास सर्किल हो गया। ओके, ये हो गया अपने पास वृत्त। अब ये जो वृत्त है इसकी त्रिज्या कितनी है ए, क्योंकि वृत्त का समीकरण क्या दिया हम लोग को, x square plus y square बराबर ए स्क्वायर दिया है, तो इसकी त्रिज्या कितनी है ए, तो यहां से लेकर के यहां तक की दूरी कितनी है ए।
A
अब आपके सामने पता होगा कि अब आपका मन क्या कहेगा मालूम, अब आपका मन आपको नज़ारे दिखाएगा ए बाई टू के। आप ये सोचोगे यार ए बाई टू तो बिल्कुल बीचों बीच में होता, बट ए बाई टू नहीं है, ए बाई रूट टू है, ए बाई रूट टू है। रूट टू कितना होता है, एक दशमलव चार, एक दशमलव चार है ना, होता है ना। अब ये बताओ जब आप रूट टू का डिवाइड करोगे तो a by root two a by two के आगे आएगा कि पीछे आएगा, सोचो जरा। ए बाई रूट टू, अरे कम चीज का डिवाइड करोगे तो संख्या बड़ी ना होगी।
sir yes sir
हाँ, तो ए बाई रूट टू जो आएगा वो कैसा आएगा, थोड़ा आगे आएगा।
इससे
इस डायग्राम को यदि मैं थोड़ा और बड़ा बना के दिखाऊं अपने इसमें तो देखो कैसे बनेगा ये।
ये आपके पास वृत्त बन गया, ठीक है ना। ये देखो, ये इसका केंद्र है, ये है कितना, यहाँ पर केंद्र है जीरो कॉमा जीरो, ये इसकी त्रिज्या है बच्चों, बीच में ये तो इसकी टोटल त्रिज्या है कितनी, ए कॉमा जीरो, त्रिज्या हो गई ए। बीच में कौन आएगा, A by two, A by two के आगे कौन आएगा, ए बाई रूट टू। बोलो समझ में आया, ए अपॉन रूट टू। तो क्या कह रहा है आपको, ए अपॉन रूट टू का वृत्त के साथ घेरा हुआ क्षेत्रफल, तो ये वाला क्षेत्रफल है। अब पढ़ लेना, प्रथम चतुर्थांश बोला है कि पूरा बोला है, तो यहाँ पे लिमिट क्या बनेगी आपकी, यहाँ पर आपकी लिमिट जो बनेगी बनेगी ए बाई रूट टू से लेकर के कहाँ तक, ए तक, और आपको वाई डी एक्स करना पड़ेगा और वाई का मान रख दीजिएगा वक्र का निकाल करके, डी एक्स में आप इसको इंटीग्रेट कर दीजिएगा, ठीक है। हाँ भाई शुभांशु, सुभाष क्लियर है?
Yes sir.
हम्म, और इसको आप इसको इंटीग्रेट कर दीजिए A by A by root two से लेकर के ए तक में, और दो का गुणा कर दीजिए अगर आपको पूरा बोला है, और यदि x ऊपर का, हाँ तो पूरा बोला गया है तो दो का गुणा कर दीजिए। देखिए लिमिट लगी हुई है ए बाई रूट टू से लेकर ए तक, इंटीग्रेशन कर दीजिए, ये आपका आंसर आ जाएगा। अगला सवाल है, यदि x बराबर वाई स्क्वायर रेखा x बराबर फोर से घिरा हुआ क्षेत्रफल x बराबर a द्वारा दो भागों में विभाजित होता है तो बताइए a का मान क्या होगा। हम्म, ये थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा करके दिया हुआ है, इसको समझो। हम्म, ये भी हम लोगों ने कर लिया ना, इस पे मैं मार्क कर देता हूँ डन। वन मतलब डन का मार्क होता, आप लोग को भी बोल रखा है, जो भी क्वेश्चन करो उसमें मार्क किया करो। देखो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि वृत्त वक्र x बराबर वाई स्क्वायर एवं रेखा x बराबर फोर से घिरा हुआ क्षेत्रफल x इक्वल टू ए द्वारा दो बराबर भागों में विभाजित होता है। लो इसको ले चलते हैं ऑपरेशन थिएटर में, ये आ गया। भाई क्या कह रहा है, कह रहा है कि वक्र x equal to Y square, मतलब बोले तो y y square equal to x, मतलब x की पावर वन है, मतलब इसकी तरफ खुलेगा, ये लो खुल गया।
एक्स के
अब क्या है, एक्स स्क्वायर और x इक्वल टू फोर, तो x equal to one two three four, ये लो x equal to four, x equal to four से घिरा हुआ क्षेत्रफल x इक्वल टू ए द्वारा दो बराबर भागों में विभाजित होता है। भाई मान लो यहाँ पर कहीं पर रेखा है, ये बिंदु तो फोर है ना, तो इस रेखा का लाइन का समीकरण क्या हो गया, इस रेखा का समीकरण हो गया x बराबर फोर। अब बिंदु कहीं पर मान लो a है, तो उससे घिरा हुआ ये जो क्षेत्रफल होगा, ये जो लाइन बनेगी, पहले लाइन का नाम देख लो, इस लाइन का नाम क्या निकल गया, x इक्वल टू ए। आपको क्या शो करना है, कहना है,
दोनों क्षेत्रफल बराबर।
क्वेश्चन कह रहा है कि अगर ये वाला जो क्षेत्रफल है ये वाले क्षेत्रफल के बराबर है, तो आपको बताना है ए का मान क्या होगा। सो सिंपल भाई, पहला लिमिट ले लो जीरो से लेके ए तक, वाई डी एक्स बराबर ए से लेके कहाँ तक, चार तक, वाई डी एक्स।
चार।
बस हल कर दो, y का मान रख दो, y का मान कितना आएगा, रूट एक्स, क्योंकि x y square equal to x है तो y इक्वल टू कितना हो जाएगा, रूट एक्स। तो जीरो से लेके ए तक, अच्छा टू लगा दो भाई, क्योंकि ऊपर दोनों तरफ एरिया ले रहा है, तो यहाँ भी दो और यहाँ भी दो, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
दो से दो कैंसिल
जीरो से लेके ए तक वाई डी एक्स यानी कि root x d x equal to a से लेके फोर तक रूट एक्स डी एक्स। इसको हल कर दीजिए, ये देखिए ये आ गए यहाँ तक हम लोग। अब इसके बाद तो आप लोग जानते हैं, बड़े आराम से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है ना।
X power three by two upon y
हाँ बिल्कुल। और फाइनली आंसर आपका आएगा फोर की पावर टू बाई थ्री। इसको सॉल्व कर लीजिएगा, ना बनेगा तो मुझसे फिर से पूछिएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रथम चतुर्थांश में वृत्त x इक्वल टू जीरो और x इक्वल टू टू। लो भाई बड़ी कृपा कर दी इन्होंने हमारे ऊपर। अरे भैया त्रिज्या ही तुम्हारी फोर थी, तो सीधे कहो कि वृत्त का एरिया निकालना है मगर एक चतुर्थांश का। देखो x square plus y square बराबर क्या होता है, टू का स्क्वायर, और बता रहे हैं यहाँ एक्स इक्वल टू जीरो से लेकर एक्स इक्वल टू टू, ये लो तो कुछ नहीं है, जीरो से लेकर टू की लिमिट लगाइए, जो हम कर चुके हैं वो यही है, हल कर लीजिए।
two का square
अगला, प्रथम चतुर्थांश में वृत्त x square plus y square equal to thirty two और वाई इक्वल टू एक्स के द्वारा क्षेत्रफल। लो भाई तो बनाओ, एक सर्किल है आपके पास, सर्किल को लिख लो सबसे पहले x square plus y square, thirty two को लिखना है, थर्टी टू को स्क्वायर की फॉर्म में लिखना है, तब अब बनेगा आर स्क्वायर. तो थर्टी टू जो है कैसे स्क्वायर की फॉर्म में बनेगा, देखो आप जानते हो कि थर्टी टू बराबर होता है सोलह गुणे दो, सोलह गुणे दो, तो इसको यदि आप रूट लोगे तो ये आ जाएगा फोर रूट टू।
four root yes four root two का होल
तो क्या लिख सकता हूँ मैं यहाँ, फोर रूट टू का whole square, four root two का होल स्क्वायर, मतलब जो इसकी त्रिज्या बनेगी वो कितनी बनेगी, फोर रूट टू।
होल
ये लीजिए जी, ये बन गया अपने पास वृत्त। ये देखो त्रिज्या कितनी बन गई, फोर रूट टू। ओके, अब क्या कह रहा है, अब कह रहा है आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है इस रेखा के साथ का। ये अच्छा चीज़ है, समझना बढ़िया क्वेश्चन है, नए टाइप का है। ये लो, अब आपको निकालना है इस रेखा के साथ का क्षेत्रफल। रेखा में बदल, बदल वही अपने पास में, ये देखो y इक्वल टू एक्स रेखा यूं जा रही है, इस रेखा का नाम क्या है, y इक्वल टू एक्स। तो इस रेखा का हमने सबसे पहले कटान बिंदु निकाला, किसके साथ, वृत्त के साथ। तो वृत्त के साथ हमने कटान बिंदु निकाला। वृत्त क्या है, x square plus y square बराबर बत्तीस। लो इधर हल कर देता हूँ। वृत्त का समीकरण है x square plus y square equal to thirty two. तो यहाँ पर जो कट रहा है क्या है, वाई इक्वल टू एक्स है, तो वाई की जगह एक्स रख दो, x square plus x square equal to हो गया कितना बत्तीस, two x square equal to हो गया सोलह, एक्स स्क्वायर इक्वल टू हो गया कितना, अरे बत्तीस ही होना था, है ना, एक्स स्क्वायर इक्वल टू सोलह और एक्स बराबर हो गया कितना चार, है ना, प्लस माइनस चार, बट अपन फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो अपन को चार से मतलब है, मतलब ये दोनों कहाँ पर आके भिड़ पड़े, चार पर, चार कॉमा जीरो।
बराबर चार।
अब देखो मजे बात, मजेदार बात क्या है, यहाँ पर ये जो कर्व है ना, इसमें दो वाई काम कर रहे हैं। यहां से यहां तक जो कर्व को छेदने का काम किया है जीरो से लेके चार तक, किसने किया है, सरल रेखा ने। देखो ध्यान से, तो क्या कंडीशन बनेगी अपने पास, जीरो से लेके फोर तक जो क्षेत्रफल छेगा है, किसने छेगा है, सरल रेखा ने, मतलब किसका इस्तेमाल होगा, लाइन का वाई इस्तेमाल होगा। और फिर
फोर से ले
फोर से लेकर के फोर रूट टू तक
फोर रूट टू
किसका वाई इस्तेमाल होगा, सर्कल का, सर्कल का, क्योंकि देखो यहाँ पर जो वाई है, जो अपनी स्ट्रिप होगी वो दौड़ेगी किसके ऊपर दौड़ेगी, सर्कल के ऊपर।
चार चार
तो यहाँ पर वाई का किसका इस्तेमाल होगा, सर्कल का और dx। तो जीरो से लेके वाई लाइन का, ओके। तो यदि मैं इसको लिखता हूँ तो क्या लिखूंगा, जीरो से लेकर के फोर, लाइन का वाई कितना भाई साहब, एक्स है, तो यहाँ पे आएगा एक्स डी एक्स प्लस फोर से लेके फोर रूट टू, वाई कितना निकाला था अपन ने, under root thirty two minus का एक्स स्क्वायर डी एक्स। तो चेक कर लीजिए आप लोग, ये लो जीरो से लेके फोर तक एक्स डी एक्स और फोर से लेके फोर रूट टू तक thirty two minus x square, वही four root two minus x square क्या है, thirty two minus x square. अब आप इसको जो है हल कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा इस तरीके से फोर पाई वर्ग इकाई। बोलो क्लियर है? चलो ये हो गया। अब अच्छा इसकी शॉर्ट ट्रिक है एक बहुत ज़बरदस्त शॉर्ट ट्रिक है, देखो इसकी शॉर्ट ट्रिक मैं बताता हूँ आपको, वो भी देख लो भाई। अपने पास वृत्त है x square plus y square equal to thirty two. अपने पास जो वृत्त है वो है x square plus y square equal to thirty two, thirty two. X square plus y square equal to, इसको क्या लिखा मैंने, फोर रूट टू का होल स्क्वायर, मतलब त्रिज्या बन गई फोर रूट टू, और इससे लाइन क्या आ जा रही है बच्चों, y equal to x, y equal to x. अच्छा y इक्वल टू एक्स को देखो तो ये y इक्वल टू एक्स को अपन लिखें y equal to m x के रूप में, तो m का मान कितने डिग्री, वन, m का मान कितना हुआ वन, और m क्या होता था टेन थीटा, टेन थीटा बराबर कितना वन, यानी थीटा बराबर कितने डिग्री फोर्टी फाइव, मतलब ये जो एंगल है वो कितने डिग्री है फोर्टी फाइव।
फाइव
मतलब आपको कुल मिलाकर के इस जगह का क्षेत्रफल चाहिए है इतने का। अब आप जानते हो कि पूरे वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, पूरे वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है?
Pi r square
पाई आर स्क्वायर. ये होता है एक इसका चौथाई, एक क्वार्टर, तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा? Pi r square by four.
four
उस पर भी सोने पे सुहागा, इसने इसको आधा कर दिया, तो आधा कर दो भैया, तो आंसर कितना हो गया? Pi r square by eight.
eight.
लो पाई की जगह पाई मुबारक। आर स्क्वायर कितना भाई साहब? बत्तीस, और अपॉन में कितना? आठ, आंसर कितना? चार, तो आंसर कितना आएगा इसका? फोर पाई। चलो चेक कर लें आंसर फोर पाई है कि नहीं है। ये लो आंसर हो गया फोर पाई। अब ऐसे क्वेश्चन अगर कॉम्पिटिटिव में आते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आप इनको पूरा का पूरा सॉल्व करो, इनका मतलब ये है कि आप इनको इस तरीके से हल करो। चलिए ये हो गया है, आज क्लास को यहीं पर रोकते हैं, कल इसको आगे बढ़ाएंगे। कल आपको ये जो क्वेश्चंस लिखे हुए हैं आपको ये क्वेश्चंस पूरे करके लेके आने हैं। दो बुकलेट आपके पास में है, एक परीक्षा अध्ययन है, एक परीक्षा बोध है, इन दोनों को आपको बुकलेट को लगा के लेके आना है और कल हम इसके आगे का सेगमेंट डिस्कस करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।